Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बना रही हूँ टिक्की, आलू की टिक्की। तो चलो देखते हैं किस तरह से बनाई है मैंने। तो सबसे पहले ये है उबले हुए आलू जो मैंने ग्रेट कर दिए हैं कद्दूकस पे, और फ्रेश धनिया है, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, और जो हम मसाले जो ऐड करने हैं इसमें वो है भुना हुआ जीरा। मसाले ज़्यादा कुछ भी नहीं है, लाल मिर्ची का पाउडर है, अगर चिली फ्लेक्स है तो चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं, और नमक। और सबसे मेन है इसमें चावल का आटा। आज मैं और कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ इसमें, ना मैदा ना कॉर्नफ्लोर। मैं इसे चावल के आटे में ही बनाऊँगी और बहुत ही टेस्टी बनी थी ये। तो कुछ देर इसे मिक्स करके छोड़ देंगे दस पंद्रह मिनट। उसके बाद हाथों में तेल लगा के और जितनी छोटी बड़ी जितनी शेप की चाहिए उस तरह से हम ये गोल गोल बना देंगे। इस तरह से, ज़्यादा बड़ी नहीं बनाएंगे, मीडियम साइज़ की बनाई है मैंने। और इन्हें मुझे सेलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना। तो ये ऑयल हो गया है गरम, तो अब हम इसमें डालेंगे टिक्की इस तरह से, और मीडियम फ्लेम में ही पकाएंगे हम इन्हें, ज़्यादा हाई फ्लेम में या बिल्कुल कम आंच में नहीं, मीडियम फ्लेम में इसे पकाएंगे। और ये देखो ये हो भी चुके हैं एक साइड से, एकदम क्रंची बने थे। और ये देखो अब इन्हें निकाल देते हैं। इन्हें वैसे भी खा सकते हैं चाय के साथ, सॉस के साथ या चटनी के साथ, मगर आज मैंने उसी तरह से बनाया है जिसे हम बाहर खाते हैं। तो ये सारे हो चुके हैं। और अब ये थोड़े से मेरे पास रेडीमेड गोलगप्पे थे, तो मैं इन्हें भी तल के इसमें डालूँगी। तो सबसे पहले ये है एक टिक्की का ही बनाऊँगी। तो सबसे पहले मैंने इसमें डाल दी हरी चटनी। और चीज़ भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे आलू, कोई जो आपको पसंद आए, उबले हुए चने या उबले हुए मटर, सूखी वाली मटर जो होती हैं, ये दही ऐड करी है। और ये जो मैंने गोलगप्पे तले थे वो वाले क्रश करके डाल दिए हैं। और सौंफ डालिए, मीठी चटनी, नमक थोड़ा सा और ऐड करेंगे क्योंकि दही डाली है इसमें, थोड़ा सा मिर्ची और भुना हुआ जीरा। एकदम बढ़िया टेस्ट हो रहा था इसमें, बहुत बढ़िया। तो ये दही या चटनी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं इस तरह से।